SOS palmistry में <clears throat> आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। यह एक अड़सठ वर्षीय जातक की हथेली है। हथेली भारी है क्योंकि पर्वतों का भार बता रहा है कि हथेली पक्का भारी होगी। जब हथेली भारी होती है ना, बहुत शुभ होता है, क्योंकि जातक को जब नुकसान होना होता है तो वो अनुपात से कम होता है। ऐसे ही जब फ़ायदा होना होता है तो अनुपात से ज़्यादा होता है। मान लीजिए नुकसान होना है सौ रुपये का तो होगा दस रुपये का। अगर फ़ायदा होना है सौ रुपये का तो फ़ायदा होगा हज़ार रुपये का। मतलब कि नुकसान भी कम और फ़ायदा ज़्यादा। ये है फ़ायदा शुभता भारी हथेली की। आगे चलिए, हथेली का जो रंग है हल्का गुलाबी, वो इशारा कर रहा है संपन्नता की ओर, दानशीलता की ओर। आगे चलिए, हथेली की शेप की बात करें तो शेप ये देखिए, यह स्क्वायरिश भी लगती है और थोड़ी ऑब्लोंग भी लगती है। स्क्वायरिश है तो जातक बहुत ही मेहनती है, हेल्दी भी होगा। साथ में उसकी जो जीवन का सफलता के लिए एकमात्र मंत्र होगा ना, वो होगा मेहनत। और ऐसा जातक बड़ा ऑनेस्ट होता है, रिलायबल होता है, लेकिन थोड़ा सा इंट्रोवर्ट होता है। अगर मैं ऑब्लोंग की बात करूं तो ऐसा जातक अपनी भावनाओं को, अपने शब्दों को दूसरों को समझाने में कामयाब हो जाता है। मतलब कि बैठे बैठे औरों से काम करवाने में कई बार बड़ा अच्छा लगता है ऐसे जातकों को। और सेल और मार्केटिंग में उस्ताद होते हैं ऐसे लोग, क्योंकि क्लाइंट को समझाना तो होता ही है, तो उनके अंदर खास गुण होता है ये। चलो आगे चलते हैं। जो हथेली का जो ये लेफ्ट एज है, ये थोड़ा सा ना कर्विश हो रहा है। जब कर्विश होता है तो जातक कला प्रेमी होता है, खासकर संगीत प्रेमी, ये जातक जरूर होगा। आगे चलिए, जो फिंगर सेटिंग है, पहले तीन उंगलियां ये आर्च शेप बना रही हैं, महरूब मेहराब नुमा, तो दिखाती है कि जातक बहुत समझदार है, वह अच्छी तरह जानता है अपनी योग्यताओं के बारे में, अपनी अच्छाइयों के बारे में, अपनी बुराइयों के बारे में, कमजोरियों के बारे में, तो काफ़ी सोच समझ कर निर्णय लेता है। लेकिन ज़िंदगी में जो भी उसको मौके मिलते हैं उनको बनाने की कोशिश करेगा, उन पर मेहनत करेगा, सफल करके दिखाने की कोशिश करता है ऐसा जातक। लेकिन जो ये छोटी उंगली है ना, ये लो ड्रॉप सेट हो गई है यहाँ पर। जब लो ड्रॉप होती है तो ये अच्छा नहीं होता है, यह संघर्ष को दिखाती है कि जातक ने अपने जीवन में बड़ा उतार चढ़ाव देखे होंगे, ज़िंदगी ने बड़े कठोर अनुभवों से उसे ज़िंदगी के पाठ पढ़ाए होंगे और काफ़ी समय जातक को लगा होगा कि ज़िंदगी ठीक चल रही है, शानदार चल रही है। अचानक ही वह अपने आप को कठिन परिस्थितियों में पाता है और उसे लगता है कि अब सब कुछ खात्मा और अब ज़िंदगी बिल्कुल आरंभ से, शुरू से दोबारा शुरू करनी पड़ेगी। ऐसे हालात बन जाते हैं ऐसे जातकों के साथ जब लिटिल फिंगर लो सेट होती है, लो ड्रॉप सेट। अब आइए इनकी उंगलियों की लंबाई के बारे में। ये पाम की लंबाई और ये उंगलियों की लंबाई, तो पाम के मुकाबले उंगलियां बहुत छोटी हैं, उंगलियां बहुत छोटी होती हैं तो आदमी बहुत तेज़ी से निर्णय लेता है, क्विक डिसीजंस, बहुत बिजी होता है। एक काम को पहले काम को किए बगैर, पूरा किए बगैर दूसरे काम में हाथ डाल देता है। कई बार सफलता मिलती है, कई बार वो असफल भी हो जाता है। लेकिन क्विक डिसीजन लेना, एक्सटेम्पोर डिसीजन लेना अपने आप में एक कला है, गॉड गिफ्टेड टैलेंट। और जब छोटी उंगलियां होती है ना तो इस बात की पक्की गारंटी है कि फ्यूचर में या हो सकता है पास्ट में इस जातक ने ना एक बहुत बड़ी टीम को गाइड किया हो, उसको लीड किया हो, कि ऐसे जातकों के पास ना नीचे काम करने वाले बड़ी संख्या में होते हैं।
आगे चलिए, अब इनकी पहली उंगली देखिए, ये इनकी इंडेक्स फिंगर है, यह है सैटर्न फिंगर के मिड तक पहुंच रही है। मिड से थोड़ा मिड ही पहुंच मान लीजिए आप लोग, जब मुझे मार्किंग में दिक्कत हो रही है तो अच्छी है, मतलब जहाँ तक जानी चाहिए वहाँ तक पहुँच रही है। उसके आगे खतरा होता है ईगो का, उससे नीचे खतरा होता है। उंगली छोटी हो गई तो आदमी जिम्मेदारियों से भागेगा, इन्फीरियरिटी का शिकार बन सकता है। लेकिन यहाँ पर बिल्कुल बैलेंस्ड है, लेकिन ये उंगली ना थोड़ी बैंड हो रही है सैटर्न की तरफ। इसका मतलब है कि जातक धार्मिक तो है, लेकिन धार्मिकता के साथ में यहाँ पर एक माइनस पॉइंट आता है। वो आता है कि अक्सर ऐसा जातक ना सेल्फ सेंटर्ड हो जाता है, और जब सेल्फ सेंटर्ड होता है तो अपना इंट्रोस्पेक्शन शुरू कर देगा कि क्या पाया क्या खोया ज़िंदगी में। ऐसे समय में वो बहुत ही दुखी, निराश और अकेला महसूस करता है। उसकी सारी डिग्निटी, उसका सारा कॉन्फिडेंस सब गायब हो जाता है। मतलब he needs constant encouragement from family and from friends. और उसके परिवार को और दोस्तों को ये करना भी चाहिए। जैसे जामवंत जी ने हनुमान जी को उनकी खोई हुई शक्ति याद दिलाई थी ना, ऐसे इनको बार-बार किसी जामवंत की जरूरत पड़ती है जो इनको याद दिलाए कि आप ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। अरे आप तो समुद्र भी लांघ सकते हैं, हवा में उड़ सकते हैं। जैसे जामवंत जी ने हनुमान जी को बताया, ऐसे इन्हें भी कोई चाहिए बताने वाला जो जगाए इनकी सोई हुई शक्तियों को, तब ये चमत्कार कर सकते हैं, कमाल कर सकते हैं। बस लगातार प्रोत्साहन इनको चाहिए। यहाँ पर जो इनका बेस फैलेंज है ना इस उंगली का, ये अच्छा है। ये शो कर रहा है कि इनके ना कुछ फिलोसफिकल इंटरेस्ट होंगे और अभी तक ना जीवन के प्रति इनका अपना खुद का एक फिलॉसफी बन गई होगी और निकट भविष्य में वो बहुत अच्छा काम करेगी, I am sure. और जातक इंटेलेक्चुअल तो है, इसमें कोई शंका नहीं, अब मिड फैलेंज देखिए, ठीक है एवरेज, जो जातक को इंटेलिजेंट बनाता है, साथ में प्रैक्टिकल बनाता है और बहुत ही पॉजिटिव बनाता है। किसके प्रति? जिंदगी में जो भी उसके गोल्स हैं, जो भी इसके ड्रीम्स हैं, उनके प्रति वो बहुत ही सकारात्मक होता है, पॉजिटिव होता है, प्रैक्टिकल होता है और इंटेलिजेंट तो वो है ही। अब टॉप फैलेंज देखिए, टॉप फैलेंज दिखा रहा है कि जातक के ना स्पिरिचुअल, रिलीजियस, फिलोसफिकल इंटरेस्ट होंगे, लेकिन डिग्निटी बहुत ज़्यादा होगी, खुददारी बहुत ज़्यादा होगी। तो ये दिखा रही है पहली उंगली। और उंगलियों के बारे में अगले पार्ट में वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत कुछ बाकी है, धीरे धीरे करेंगे। Thank you very much.